करने के लिए सबसे पहले हमें दो मीडियम साइज के टमाटर चाहिए और इसे छोٹे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए एक टमार्टब को आप छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और इसे mixi में अच्छी तरह से blend कर लीजिए इसकी हमने एक तुछी प्यूरी बनानी है प्याइज सबसे पहले हैं एक चमच पूरी लिया और एक चमच रोव मिल्क लिया इन दुनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया तो सेकिंड श्वरबिंग करना है इसके लिए मैंने टमाटर को हाफ पार्ट में काट लिया और एक चमच में बेशन लिया और इसमें थोड़ी सी शूगर एड़ किया दु तुमाटर को डिप करने है और इसे हमें स्क्रबिंग करनी है थर्ड हमें पैक बनाना है ने के लिए मैंने दो चम्मज टमाटर की प्यूरी ली आ एक छोटा चमज शोटा गैसन बेसन अड़ किया है और आदा चम्मच मैंने इसमें दही आड़ किया है थोड़ा सा शहद यह थर्ड स्टेप पैक रेडी है तो फ्रैंड्स सबसे पहले हमें किनज करनी है इसके लिए कॉटन कोई को इसे आपको अपने फेस को क्लीन करना है आपकोung सौफ्ट हैंड से अपने फेस को कलीन करना है आपको अपना फेस भी रगड़ना नहीं है तू या त्री मिनट्स आपको इसे अपने फेस पे मसाज करनी है इसे आपके फेस पे जो भी एक्स्ट्रा ओयल होगा जो भी डर्ट होगी वो सारे ही रिमूव हो जाएगी और आपकी स्किन बिल्कुल क्लीन बन जाएगी इसके बाद आप अपना फेस वाश कर लीजिए और टावल के हल्प से अपने फेस को ड्राई कीजिए तो फ्रेंट्स जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा सैंसिटिव है वो प्लीज इस फेशिल को अवाइड ही कीजिए अब हमें स्क्रबिंग करनी है इसके लिए मैंने हाफ टमाटर को बेसन और चिन्नी में डिप किया है और इससे मैंने स्क्रबिंग करनी है बेसन से आपके चेहरे पे निखार आएगा और चिन्नी स्क्रबिंग का काम करेगी इस स्क्रबिंग से आपकी स्किन पे नैचुरल ग्लो आएगा 8-10 मिनट्स आपको स्क्रबिंग करनी है अच्छी तरह से सर्कुलर मोशन में आप स्क्रबिंग कीजिए इस से जो भी आपकी पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम होगी वो भी आपकी सॉल्व हो जाएगी और जो भी डेट स्किन होगी वो भी रिमूव हो जाएगी बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से स्क्रबिंग करनी है 10 मिनट्स स्क्रबिंग करने के बाद आप अपना फेस क्लीन कर लीजिए और टावल से अपने फेस को ड्राइ कर लीजिए अब हमें पैक अप्लाई करना है तो पैक में आपको पता है मैंने बेसन एड़ किया है शहद एड़ किया है टमाटर की प्यूरी और दही यह सारी नेचुरल चीज़े हैं यह आपकी स्किन पे नेचुरल ग्लो लेके आएंगी यह पैक आप वीक में दो बार लगा सकते हैं यह आपको इंस्चेट ग्लो देगा 20 मिनट्स के लिए आपको इसे रखना है आफ्टर 20 मिनट्स आप फेस वाश कर लीजिए तो फ्रेंट्स देखिए मेरे स्किन पे कितना ग्लो आ रहा है तो अगर आपको मेरे यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए तो फ्रेंड्स मिलती हूं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ ओकी बाई थेंक यू